हेलो गाइस तो आज हम बनाने जा रहे हैं रात के बचे हुए आटे से कुछ। तो चलिए हम देखते हैं क्या बनाते हैं। तो जैसे कि सभी के घर में रात के आटे बच जाते हैं फ्रिज में, हम लोग सभी के घर में थोड़ा सा या ज़्यादा क्वांटिटी में अपना आटा का डो बच ही जाता है। तो उस आटे के डो से चलिए मैंने क्या बनाया तो मैं आपको बताती हूँ। तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो अगर अच्छे लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा, फॉलो भी कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा आपको ये वीडियो कैसे लगी। तो आप देख सकते हैं मैंने धनिया पत्ता, प्याज और हरी मिर्च को बारीकों से कट कर लिया। अब हम जो रात के बचे हुए आटे का डो है उसे अच्छे तरीके से मिला लेने के बाद इस तरीके से हाथों से इसे प्रेस करके इस तरीके से मोटा एक डो इस तरीके से बना लेंगे, रोटी बना लेंगे। जैसे कि पिज़्ज़ा टाइप से एक रोटी हाथों से मैंने इसे बना लिया। अब हम जो प्याज, हरी मिर्च, धनिया कट करके रखा सभी को इसमें ऐड कर दिया। इस तरीके से अब हम इसमें हाफ़ चम्मच जीरा पाउडर, हाफ़ चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, हाफ़ चम्मच चाट मसाला इसमें ऐड की हूँ। अब हम इसमें दो चम्मच घी को इसमें इस तरीके से डालने के बाद सभी को इस तरीके से मिला लेंगे। अब हम स्वाद अनुसार इसमें नमक ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद अब हम सभी को मिलाने के बाद इसका रोल बना लेंगे। तो ये देखिए, अब हम अब हम रोल बनाने के बाद इस तरीके से कट लगा देंगे। कट लगाने के बाद अब हम सूखा आटा इस तरीके से इसमें छीट के इस तरीके से फिर बेल लेंगे। बेल के अब एक रोटी का शेप में गोल करके बेल लेंगे। फिर से अब हम रोल बना के फिर से हम बीच से इसे कट कर लेंगे। इस तरीके से करने से क्या होता है, आटा में, सभी आटे में अच्छे तरीके से मसाला जो मैंने इसमें डाला है सब मिल जाएँगे और रोटी बहुत ही खास्ता और बहुत ही क्रिस्पी बन जाएँगे। अब हम ऊपर से घी हल्का सा फिर से मैंने इसमें लगा दी हूँ। अगर आपको घी नहीं पसंद है तो आप ऑयल हो या बटर हो तो आप ट्राई कर सकते हो। इस तरीके से अब हम इसे सेक लेंगे। तो ध्यान रहे गैस का आंच एकदम लो रखना है, क्योंकि रोटी हमारे मोटे हैं तो हमें इसे कम आंचों में अच्छे तरीके से पका लेना है। ये देखिए मेरा masala roti, लच्छेदार masala roti बनके तैयार है। ये बहुत ही टेस्टी बनती है गाइस। तो इसके साथ ना ही आपको कौन सब्जी चाहिए ना ही चटनी, ये सिर्फ एक कप चाय के साथ आप ट्राई कर सकते हो। ये देखिए इसका सभी पार्ट अलग अलग हो गए हैं। बहुत ही क्रिस्पी सा खास्ता सा रोटी बनके तैयार है। वीडियो अच्छी लगे तो like and subscribe. Bye bye, thank you.